नमस्कार आप देख रहे हैं A.B. Star News मैं हूँ आपके साथ सपना वर्मा वक्त हो चला है एक किस्सा दिन का हिस्सा का ये एक ऐसा कारिक्रम है जहां हम आपको बताते हैं इतिहास के पन्नों में जुड़े हर दिन के किस्से कुछ अनोखे और कुछ तिल्चस्प किस्से चलिए बढ़ते हैं हमारे पहले किस्से की तरफ जो की जुड़ा है महात्मा गांधी के आंदोलन से उस आंदोलन से जिसने नमक कानून का उलंगन किया उस आंदोलन से जिसकी शुरुवात आज के दिन हुई थी चलिए नजर डालते हैं कौन था कौन सा था वो आंदोलन और क्या रहा उस आंदोलन का इतिहास आईए जानते हैं आज क्या है खास खंगालते हैं इतिहास के पन्ने भारत ने आजादी के लडाई के लिए काफी लंबा संधर्श किया तब जाकर कहीं आज हम देश वासी इस आजाद देश की खुडी हवा में सांस ले पा रहे हैं अंग्रेजों ने भारत को पूरी तरह से खोकला कर दिया था इतिहास बताता है कि अंग्रेजों ने पसलों से लेकर रोज मर्रा की वस्पों तक पर टैक्स लगा कर भारतियों का खून चूसने का तमाम प्रयास किया देश की जनता का खूप शोशन किया लेगिन वो कहते है जब जुल्म बढ़ने लगते हैं तो उसका अंत करने वाला कोई न कोई मसीहा जरूर आता है धाल बन कर वो आवाज उठाता है अत्याचार अन्याय के खिलाब ताकि लोगों को इससे मुद्द किया जा सके ठीक एक वक्त ऐसा आया जब अंग्रेजों की अत्याचारों की सी जिनमा इसकदर पार हो गई कि अंग्रेजों ने रोजमर्रा की वस्तु जो भारतिये भोजन का हिस्सा थी उसको लेकर काला कानून बनाया वो वस्तु थी नमक जिसकी बिक्री सरकार के अधीन कर दी गई भारतियों से नमक बनाने का अधिकार छीन लिया गया भारतियों को इंग्लेंड से आने वाले कई गुना महंगे दामों पर बिक्रहे नमक को खरीदने पर मजबूर किया गया। जिस वज़ा से नमक के भारी भरकम दामों के विरोध में आजी के दिन साल 1930 को महात्मा गांदी ने दांडी मार्च निकाला था। इस दांडी मार्च का मकसद नमक कानून को तोड़ना था। इसमें महात्मा गांदी सहित सत्यागरे में शामिल हुए कई लोगों ने दांडी मार्च को बढढ़ावा दिया और इसमें शामिल हुए। दांडी मार्स साबरमती आश्रम से शुरू होकर करीब 390 किलो मीटर का पैदल सफर तैकर दांडी पहुँचकर समुद्र तट के पास खत्म हुआ यहां गांधी जी सहित मार्च में मौजूद सभी आंदोलन कारियों में नमक कानून तोड़ा जिसके बाद गांधी जी के सत्यागरे में शामिल 80,000 से भी जादा लोगों को उस वक्त गिरफतार किया गया लेकिन ये तो बस शुरुवात थी आगे चलकर नमक सत्यागरे सभी ने अवक्या आंदोलन को दिशा देनी का जरिया बना आज दांडी मार्श को 92 साल पूरे हो गए हैं इस मौके पर पियम मोदी सही देश के तमाम दिगज नेताओं ने बापू को याद कर नमन किया है दांडी मार्च जिसे 92 साल पूरे हो गई है आज एके दिन साल 1930 को दांडी मार्च निकाला गया ये मार्च साबर मती से दांडी तक निकाला गया डांडी में समुंदर में के पास जाकर नमक बनाकर इस कानून को तोड़ कर उसके बाद इस माज की शुरुवात हुई इस माज का मकसद अंग्रेजों के दुआरा चलाई गई गलत विरोध लीती का विरोध करना था गलत कानून का विरोध करना था जिसके मकसद से ये आंदोलन चलाया गया ये इस आंदोलन के बाद ही सवी ने अभग्या आंदोलन की शुरुवात हुई बढ़ते हैं हमारे अगले किस्से के तरब हमारा अगला किस्सा जुड़ा है मौरिश्यस की आजादी से मौरिश्यस की आजादी जो आज के दिन ही हुई थी आज के दिन का मौरिश्यस की आजादी से और साथी साथ इस आजादी में गिर्मिटिया मजदूरों की क्या भूमी का रही चलिए एक नजर डालते हैं इस पर आज का दिन इतिहास के पन्नों में बेहत खास है इस दिन का संबन्ध गिर्मिटिया मस्दूरों से है वो मस्दूर जो मौरिशिस की आजादी का कारण बने मौरिशिस अफ्रीका महादीब का देश है आज मौरिशिस का राष्टिय दिवस है आजे के दिन साल 1968 को मौरिशिस ने आजादी हासल की थी ये दिन मौरिशिस की सुवतंतृता का दिन है इस सुवतंतृता के पीछे की कहानी काफी जादा दर्दनाख है इस कहानी की शुरुवात गन्वी की खेती से होती है गन्ना जो की मौरिशिस की अर्थ वैवस्था की बैकबोन था साल 1934 में जब यहां से दास्प्रथा पर रोक लगी तो खेती के लिए मजदूर मिलना काफी मुश्किल हो गया था जिसके बाद कम पैसो में भारस से मजदूरों को लाया गया इन मजदूरों को एक एग्रिमेंट करके लाया जाता था इस एग्रिमेंट में रहना, खाना और आने जाने का खर्चे से लेकर उन्हें कितनी मजदूरी दी जाएगी सब कुछ तै करवा लिया जाता था ये मजदूर बिहार के छोटे छोटे जगा से, छोटे छोटे इलाकों से, गाउं से आते थे ये मजदूर अच्छे भविश्य की तलाश और सपने लेकर आते थे लेकिन यहां पहुँचने के बाद होता था बिलकुल इसका विपरीत उनके साथ जुल्म हुए, उनके साथ जानवरों से भी जादा बत्तर सुलूप हुआ छोटी छोटी गलतियों पर उन्हें जेल डाल दिया जाता था उनके बच्चों की कम उम्र में शादी करवाने के लिए उन्हें मजबूर किया जाता था बाद में इन जुल्मों से तंग आकर वहां गिर्मिटिया मजदूरों ने एक चुट होकर दीरे-दीरे सत्ता में बदलाव की शुरुआत की और एक वक्त ऐसा आया जब सत्ता इनके हातों में आ गए जिसके बाद महात्मा गांधी के दांडी मार्च से प्रेरित होकर आज़ादी का दिन 12 मार्च यानि की आज का दिन चुना गया मौरिशिस में आज भी भारतिय संस्कृती की जलक देखने को मिलती है आज़ादी की वो कहानी जिसने गिर्मिटिया मजदूरों को सत्ता के शिखर तक पहुचा दिया साल 1968 का वो दौर जब मौरिशिस को आज़ादी हासिल हुई आज एके दिन मौरिशिस को आज़ादी मिली थी इसमें गिर्मिटिया मज़दूरों का काफी जादा योगदान देखने को मिला है गिर्मिटिया मजदूरों की बात करें तो ये वो मजदूर थे जो बिहार से मौरिशेस आये थे इन मजदूरों को अच्छी व्यवस्था, अच्छे वेतन का लालच देकर उस वक्त कॉंट्रैक्ट के दम पर मौरिशेस लाया जाता था पर बाद में सारी चीज़े एकदम विप्रीत होती थी ना तो वो बादे पूरे होते थे और ना ही अच्छा तरह का वेतन देने की सुविदा उने दी जाती थी गर्मिटिया मजदूर उस वक्त इतने जुल्मों का शिकार हुए कि अंत ऐसा हो गया कि अंत में सत्ता उन्होंने समहाल ली बढ़ते हैं हमारे अगले किस्से की तरफ हमारा अगला किस्सा जुड़ा है साहित्य अकादमी से जिसकी आज के दिन से इसका बहुत गहरा संबन है चली नज़र डालते हैं कि साहित्य अकादमी का आज के दिन से क्या संबन है चली नज़र डालते हैं आज का दिन साहित्य जगत के लिए बेहत खास है। इस दिन का संबन साहित्य जगत की सबसे बड़ी संस्था साहित्य अकादमी से है। इसके तमाम ओफिसों को लेकर तो ये देश के कहीं राज्यों तक फैली हैं साहित्य अकादमी लेखकों को सम्मानित कर उन्हें साहित्तिक रचनाओं के विकास के लिए प्रेरित करती है साल 1954 का वो दौर जब भारत सरकार की ओर से साहित्य अकादमी की स्थापना की गई थी आज इसका स्थापना दिवस है इसकी स्थापना का मकसद था साहित्यों का विकास करना और लिखकों को सम्मानित करना वक्त हो चला है अब आपसे विदा लेने का हम फिर मिलेंगे किसी नए किसे के साथ तब तक के लिए देखते रहिए एक किसा दिन का हिस्सा शुक्रिया